तो hello, good evening everybody, my name is Shubham Jagdish and welcome back to the channel. जैसा कि मैंने प्रॉमिस किया था कि हर दिन आपको एक ECONOMICS का वीडियो रोज पाँच बजे मिलने वाला है, जिसके अंदर हम लोग पूरा पूरा सिलेबस कंप्लीट करने वाले हैं। गेस what, तुम्हें अगर ये नहीं पता है कि मैं फ्री स्टडी मटेरियल सेक्शन के अंदर जो कि हमारा एप्लीकेशन है उसमें जितने चैप्टर्स पढ़ाते जा रहा हूं उसके हाई एंड नोट्स भी देते चला जा रहा हूं। तो जाओ ऐप डाउनलोड करो और तुम फटाफट से फ्री स्टडी मटेरियल का मजा उठा सकते हो। ऐप डाउनलोड करने के लिए क्या करना चाहिए, प्ले स्टोर पे जाओ, Obsession and Entrance Hub app download कर लो। अगर आपका माइंड, अगर आपने let's say iOS user हो तो माई इंस्टीट्यूट डाउनलोड करो और कोड यूज करो J W J X V, आप फटाफट से ऐप एक्सेस कर सकते हैं। उसमें अंदर फ्री स्टडी मटेरियल सेक्शन है, इनरोल करना है कोर्सेज में, नहीं करना है वो सेकंड चॉइस है, लेकिन जाकर आप आराम से जो नोट्स हैं वो डाउनलोड कर सकते हैं और उसका मजा उठा सकते हैं। तो बहुत शुरू कर रहा हूं आज थ्योरी ऑफ Consumer Behaviour। ये है आपका chapter number three. Before I begin तुमको बताना चाहता हूं कि हमारा एक कोर्स है FATEH-2.0, सॉरी FATEH 2023 एंड 24, जिसके अंदर आप सभी बच्चे रजिस्टर कर सकते हैं। अगर आपको एंट्रेंस की प्रिपरेशन, CUET, IPMAT और साथ में बोर्ड्स एग्जामिनेशन पढ़ना है तो, या अगर नहीं पढ़ना है तो SPARTANS के कोर्स में आप रजिस्टर कर सकते हो। लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप फटाफट से जाके एनरोल कर सकते हैं, जिसमें हम लोग लाइव बात कर रहे होंगे, लाइव इंटरेक्शन चल रहा होगा इन ईच एंड एवरीथिंग। तो चलो बॉस, आज थ्योरी ऑफ Consumer Behaviour का दिन है और यहां पर हम आपको जो पहला टॉपिक सिखाने जा रहे हैं उसके टर्म का नाम है यूटिलिटी। साहब यूटिलिटी क्या होता है सर, इसके बारे में थोड़ा सा बताइए ना। यूटिलिटी का मतलब होता है ऐसी कोई भी चीज जो आपके सेटिस्फैक्शन को पूरा कर सके, जैसे ऐसी कोई भी चीज जो आपकी नीड को फुलफिल कर सके। Any commodity which can satisfy human wants is utility. Let's say मेरे को ना प्यास लगी है बहुत ज्यादा, मैं क्या करूं, मेरे लिए पानी मिल गया तो पानी मेरे लिए यूटिलिटी का काम करता है, ठीक है ना। तो लिखते कैसे हैं, वांट सेटिस्फाइंग, मेरे साथ साथ नोट्स बनाओगे सोने पर सुहागा होगा, मैं बता रहा हूं इसकी तो कोई तोड़ी नहीं है। Want satisfying power of a commodity, want satisfying power of a commodity is known as utility. बात समझ में आ गई सभी को, यूटिलिटी क्या होता है, क्लियर है ना। और यूटिलिटी को हम लोग मेजर किसमें करते हैं, यूटिलिटी को मेजर किया जाता है इन टर्म्स ऑफ यूटिल्स, ठीक है, क्लियर है यहां तक, कोई दिक्कत परेशानी मुसीबत तो नहीं। धीरे धीरे पढ़ेंगे, इस पर्टिकुलर चैप्टर के भी दो पार्ट आएंगे और दो पार्ट में ये चैप्टर खत्म हो जाने वाला है, ठीक है, सॉलिड। चलो बॉस आगे बढ़ते हैं। यूटिलिटी के कई सारे टाइप्स हैं। यूटिलिटी को हम लोग ना दो पार्ट्स में डिवाइड करते हैं। एक होता है बच्चा टोटल यूटिलिटी और दूसरा होता है मार्जिनल यूटिलिटी।
Let's say total utility का मतलब क्या है, मैंने एक यूनिट ऑफ कमोडिटी को कंज्यूम किया, उसको कंज्यूम करते ही मुझे टोटल कितना सेटिस्फैक्शन डिराइव हो रहा है उसे हम टोटल यूटिलिटी कहेंगे। मार्जिनल यूटिलिटी का मतलब होता है कि हमारी टोटल यूटिलिटी में कितना चेंज आ रहा है, मतलब एडिशन टू टोटल यूटिलिटी बोला जाए तो उसे मार्जिनल यूटिलिटी कहा जाएगा। यही बात को मैं एक एग्जाम्पल के थ्रू तुमको समझाना चाहता हूं और फिर उसका डायग्राम भी बनाकर दिखाएंगे। तो चलो मेरे साथ लिखो शेड्यूल सभी बच्चे। पहला कॉलम है यूनिट्स का, फिर बनाएंगे फटाफट से टीयू और निकालेंगे मार्जिनल यूटिलिटी। चलो बॉस शुरू कर रहे हैं, ठीक है। यूनिट्स लिखते हैं, मेरे साथ साथ लिखेंगे सभी बच्चे, जीरो से लेकर सिक्स तक, zero one two three four five and six, one three four five and six. जल्दी से लिखो मेरे साथ साथ टीयू सभी लोग, टोटल यूटिलिटी है। अगर मैंने जीरो यूनिट कमोडिटी कंज्यूम किया है तो मेरे को जीरो सेटिस्फैक्शन डिराइव हुआ। लाइकवाइज टेन, लाइकवाइज सेवनटीन, लिखते चलो ट्वेंटी वन, ट्वेंटी टू, ट्वेंटी टू और नाइनटीन, ये हमको टोटल यूटिलिटी गिवन है। अब मार्जिनल यूटिलिटी कैसे निकालेंगे साहब, ये हमें समझना है। पहली यूनिट पर we can not take out marginal utility, why? Because इसका प्रीसीडिंग टर्म जीरो से पहले क्या कंज्यूम कर सकते हैं पता ही नहीं है। फिर अब देखो जीरो और वन के कंपैरिजन में देखो, पहले मैं जीरो यूटिल्स का सेटिस्फैक्शन डिराइव कर रहा था, अभी टेन यूटिल्स का सेटिस्फैक्शन डिराइव कर रहा हूं, तो कितना चेंज आ गया है, ten minus zero ten, similarly seventeen minus ten seven, twenty one minus seventeen four, twenty two minus twenty one one, twenty two minus twenty two zero, nineteen minus twenty two minus three. क्या तुमको ये बात समझ में आ रही है कि हमने कैसे निकाला मार्जिनल यूटिलिटी? तो मार्जिनल यूटिलिटी का फॉर्मूला क्या हो गया, T U N minus T U N minus one, मतलब नीचे से पिछले टर्म को माइनस करते चले जाएंगे तो मार्जिनल यूटिलिटी आ जाएगी। अब इसी बात को एक डायग्राम के थ्रू एक्सप्लेन कर दूं तो सारी बातें डन हो जाएंगी। तो चलो बॉस एक डायग्राम बनाने जा रहे हैं, एक डायग्राम बनाने जा रहे हैं। आप चाहो तो इन सभी चीज को प्लॉट भी कर सकते हो, चाहो तो अलग-अलग डायग्राम, मतलब आप डायरेक्टली डायग्राम फ्री हैंड भी बना सकते हैं, कोई इशू नहीं है उस बात पर। तो चलो ओके, मैं यहां पर ऊपर वाले डायग्राम में टीयू बना रहा हूं और नीचे वाले डायग्राम में मार्जिनल यूटिलिटी बना रहा हूं। यहां लिखा यूनिट्स और यहां पे प्लॉट किया टीयू, यहां लिखा यूनिट्स और यहां पे मेरे भाई प्लॉट कर दिया हम लोगों ने एमयू। चलो मेरे साथ साथ बनाओ, मजा आ जाएगा, चीजें आसान रहेंगी। ठीक, तो ये बनाया टीयू।
और जिस पॉइंट पर TU मैक्सिमम होता है ना, उसी पॉइंट पर MU जीरो होता है। जिस पॉइंट पर TU मैक्सिमम होता है उसी पॉइंट पर MU जीरो होता है। ये हम समझ सकते हैं इस शेड्यूल से। जैसे देखो ना, यहां पर TU 22 था और यहां पर MU जीरो था, जहां पर मैक्सिमम वहां पर MU जीरो। डायग्राम बना लिया, कोई लोड नहीं। चलो बॉस, डायग्राम बनाने के बाद इनके बीच में हमें रिलेशनशिप भी पेपर में लिखने को आता है। तो चलो फटाफट से लिखते हैं रिलेशनशिप। ये वो रिलेशनशिप नहीं है जिसमें तुम हो आज की डेट में, ठीक है ना मेरे भाई, ये वो रिलेशनशिप है जो पेपर में लिख के आना है। तो रिलेशनशिप बिटवीन TU और MU क्या होगा वो हम आपको लिखकर बता रहे हैं। तीन पॉइंट्स लिखेंगे और मजा आ जाएगी। पहला पॉइंट देखो, as long as, as long as MU is positive, TU is increasing. As long as MU is positive, TU is increasing. कैसे समझें भाई? देखो, इस जीरो वाले पॉइंट से पहले पहले MU पॉजिटिव है और तब तक TU क्या कर रहा है, इंक्रीज हो रहा है। ठीक है, बात समझ में आए? जीरो से पहले MU पॉजिटिव था, TU इंक्रीज कर रहा था। सेकंड पॉइंट देख लो मेरे भाई, when MU is zero, TU is maximum. जब MU जीरो हो गया वहां पर TU मैक्सिमम हो गया। ठीक है, सॉर्टेड, समझ में आ रही है बात यहां तक। उसके बाद क्या हुआ, थर्ड पॉइंट देखो, when MU becomes negative, becomes negative, TU starts falling. ठीक है ना, क्या बोला मैंने, जैसे ही MU नेगेटिव हो गया, ये देखो MU नेगेटिव हुआ और वहीं पर TU फॉल करने लगा। तो तीन पॉइंट सभी बच्चों को अच्छे से समझ में आ गए हैं कि नहीं आ गए हैं कि जब तक MU पॉजिटिव था TU इंक्रीज हो रहा था, फिर MU जीरो हुआ TU मैक्सिमम हुआ, और MU जब फॉल नेगेटिव हो गया तब TU नेगेटिव हो, सॉरी जब MU नेगेटिव हो गया तो TU फॉल करने लगा। फंबल हो गया था भाई थोड़ा सा। क्लियर है, सबको समझ में आ गया TU और MU के बीच में रिलेशनशिप क्या होते हैं। जिंदगी में कोई और रिलेशनशिप क्लियर हो ना हो, ये रिलेशनशिप का क्लियर होना बहुत ज्यादा जरूरी है। खैर, बढ़ते हैं बच्चा पाड़ी अगले टॉपिक की तरफ, और अगला टॉपिक कमाल का है और उस टॉपिक का नाम है लॉ ऑफ डिमिनिशिंग Law of diminishing marginal utility, law of diminishing marginal utility, LDMU भी इसको कहा जाता है। अब याद करो, जब मैं डिमांड का चैप्टर पढ़ा रहा था, मैंने वहां पर तुमसे एक चीज बोली थी कि जब हम downward reasons for downward slope of demand curve पढ़ रहे थे, मैंने बोला था एलडीएमयू नेक्स्ट चैप्टर में आएगा और बहुत डिटेल में पढ़ना होगा हमें, तो वो नेक्स्ट चैप्टर आ चुका है और एलडीएमयू को हम लोग बहुत डिटेल में पढ़ने जा रहे हैं। लेकिन मैंने एक और बात बोली थी, जब भी आपको लॉ लिखने को आएगा तो पहली हेडिंग होती है हमेशा स्टेटमेंट ऑफ लॉ। बिना इस हेडिंग के लिखोगे तो दो दिक्कतें आएंगी, मैम तुम्हारी नाराज हो जाएंगी और नंबर तुम्हारे कट जाएंगे भैया। तो इस बात पर ध्यान रखना कि मैम का नाराज होना बिल्कुल नहीं चलेगा, मुझे बिल्कुल पसंद नहीं कि आपके मैम जरा सा भी नाराज हो। तो law of diminishing marginal utility कहता क्या है, समझते हैं। पहली बात, law of diminishing marginal utility ये कहता है कि एक आदमी अगर कोई भी कमोडिटी कंज्यूम करना शुरू करता है तो उसका सेटिस्फैक्शन लेवल धीरे-धीरे कम होने लगता है। अगर उसके बाद भी वो यूनिट्स कमोडिटी की कंज्यूम करेगा तो उसका सेटिस्फैक्शन जीरो हो जाएगा, एंड इन केस उसके बाद भी वो ये कंटिन्यू करता रहा तो उसका सेटिस्फैक्शन नेगेटिव में हो जाएगा। अब इसी बात को मैम को खुश करने के लिए क्या आंसर लिखना पड़ेगा, देखो भैया, लिखो भैया, लिखो फटाफट से लिखो, the utility derived, the utility derived by the consumer, by the consumer from the additional units, from the additional units, the utility derived from the additional units goes on decreasing, goes on decreasing. अलग-अलग किताबों में अलग-अलग लिखा है, किसी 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 में लिखा होगा as more and more units of, uh, units of commodity are consumed, MU tends to decline. ये भी लिखा है, ये भी लिखकर आ सकते हो, तो कुछ भी गलत नहीं है। मैं फ्रैंक फॉलो कर रहा हूं तो ज्यादा परेशानी वाली बात नहीं हो रही होगी, ठीक है। स्टेटमेंट ऑफ लॉ सबको समझ में आ गया। और मैंने आपको बताया था जब भी किसी लॉ में आप स्टेटमेंट लिखेंगे तो अजम्पशन लिखना तो मस्ट है, बिना अजम्पशन के कोई भी लॉ बनता ही नहीं है। अब यहां पर अजम्पशन क्या हो रहे हैं, पहला अजम्पशन पढ़ते हैं, consumer should be rational, consumer should be rational. अब रैशनल का मतलब क्या है? रैशनल का मतलब पागल नहीं होना चाहिए, मतलब आम आदमी जैसा होना चाहिए। जैसे let's say हम कुछ कंज्यूम कर रहे हैं तो हमारा पेट भर रहा है, जैसे हमारे वहां ऑफिस में शिवम सर है, उनको कितना भी खिला दो भूखा ही रहता है, कभी पेट भरता ही नहीं। आप लोग जानते होंगे शिवम सर से कभी ना कभी बात हुई होगी जिस बच्चे ने एप्लीकेशन डाउनलोड किया हुआ है तो, तो भाई रैशनल कंज्यूमर मतलब पागल नहीं होना चाहिए।
सेन होना चाहिए, ठीक ठाक होना चाहिए दिमाग का, ठीक है भैया। दूसरा, there should be continuous consumption. Continuous consumption, continuous consumption का मतलब क्या होता है बच्चा? जब भी आप घर पे खाना खाने बैठते हो डाइनिंग टेबल के ऊपर, तो आप खाना खाते हो ना लगातार, एक रोटी खाई, दो रोटी खाई, चावल खाया, दाल खाई, सब्जी खाई, लगातार। ऐसा तो नहीं करते हो एक रोटी खाई चले गए बेडरूम, फिर थोड़ी देर बाद आए फिर दूसरी रोटी खत्म की। तो जब भी, भी हम कुछ कंज्यूम करते हैं तो एक प्रोलॉन्ग ड्यूरेशन के लिए कंज्यूम करते हैं और कंटिन्यूअस कंजम्पशन करते हैं, ठीक है। चलो भैया थर्ड देखते हैं फटाफट से। Commodity should be, commodities, commodities should be homogeneous. Commodity should be homogeneous. Homogeneous का मतलब क्या होता है? एक जैसी कमोडिटी कंज्यूम करते हो। जैसे मान लो आप रोटी खा रहे हो तो एक स्टैंडर्ड साइज ऑफ रोटी खा रहे हो, ऐसा ना हो जाए बॉस एक रोटी इतनी बड़ी खाई, ये एक जय इतनी बड़ी बड़ी खा ली, ऐसा नहीं होना चाहिए। मतलब चाय का प्याला पी रहे हैं तो एक कप चाय होनी चाहिए, एक मग भर चाय नहीं होनी चाहिए। तो मतलब जो भी कमोडिटीज आप कंज्यूम कर रहे हो ना मेरे भाई, तो उसको होना क्या चाहिए, एक जैसा होना चाहिए, दिक्कतें नहीं होनी चाहिए कि भैया अलग अलग कमोडिटी होगी। एक सेकेंड वेट करिए जरा, तो कैमरा एडजस्ट कर दूं। हाँ भाई एडजस्ट हो गया, ठीक है। चलो भैया आगे बढ़ते हैं। No change, no change in the price of, in the price of substitute goods, substitute goods, substitute goods के प्राइसेस में कोई भी चेंज नहीं आना चाहिए। ये चार अजम्पशन तुम लिखकर चले आओगे, तुमने गंगा नहा लिया, कोई दिक्कत नहीं, मैम कभी काट ही नहीं सकती हैं जिंदगी में, कोई भी काट के चला जाए लेकिन ये आंसर कोई नहीं काट पाएगा। समझ में आया आपको? तो law of diminishing marginal utility explain करते समय आपने बताया स्टेटमेंट ऑफ लॉ क्या होता है, साथ में बताया आपने अजम्पशन क्या होता है। अब बात आती है शेड्यूल और डायग्राम की, फिर एक्सप्लेनेशन की। तो चलो बॉस बढ़ते हैं जल्दी से और एक शेड्यूल बना के दे रहे हैं आपको। हालांकि बुक वगैरह में नहीं बना होता है, लेकिन मेरी बात मान लो, ऐसा करने से मैडम खुश हो जाएंगी तुम्हारी, ठीक। तो चलो थर्ड हेडिंग डाली शेड्यूल, और शेड्यूल जो पहले बताया था वही कॉपी कर सकते हो, यूनिट्स और मार्जिनल यूटिलिटी। चलो भैया यूनिट्स और मार्जिनल यूटिलिटी, यूनिट्स ले ली लेट्स से मैंने वन टू थ्री फोर, यूनिट्स ले ली वन टू थ्री और फोर, ठीक है। पिछली बार क्या ली थी मैं एक बार चेक कर लेता हूं। यूनिट्स ले ली मैंने one two three four five six, पुरानी वाली zero one two three four five और सिक्स, थोड़ा इसको ऊपर और कर देते हैं, zero one two three four five six. और एम यू हम वही वाला कॉपी कर लेते हैं जो हमने अभी निकाला था थोड़ी देर पहले। पहले पे था डैश, फिर कितना निकाला था हम लोगों ने, टेन सेवन फोर वन जीरो माइनस थ्री। ठीक है भैया, अब आप क्या करना, इसी को प्लॉट करके चले आना, एक्स एक्सिस जीरो और वाई एक्सिस, यहां पर आएगी यूनिट्स और यहां पर आएगा एम। आप प्लॉट करेंगे और ये बन गया है एम। ठीक है, इतना बना के आ जाओगे, दिल गार्डन गार्डन हो जाएगा मैडम का, कोई टेंशन वाली बात ही नहीं रहेगी भाई। क्लियर है यहां तक? एमयू समझ में आ गया, law of diminishing marginal utility का शेड्यूल भी लिख लिया आपने, डायग्राम भी बना दिया। अब क्या करके आना होगा, अब आना होगा एक्सप्लेनेशन लिख के। अब एक्सप्लेनेशन कैसे लिखा जाए साहब? एक्सप्लेनेशन की जब भी बात आती है ना, जो शेड्यूल है और जो डायग्राम है आप उसको एक्सप्लेन कर सकते हो, उसमें दिक्कत नहीं है। एक्सप्लेनेशन में जो आपने पढ़ा, जितना मैंने बताया है वो आप लिखकर आ जाओगे, चल जाएगा। एक्सप्लेनेशन में लिख सकते हो the consumer should be rational and there should be continuous consumption. As consumer is consuming units from 1, 2, 3, 4, 5, 6, his MU derived from every additional unit tends to fall. When at fifth unit MU is 0, at sixth unit MU becomes negative, which is clearly shown in the above diagram. ऐसे करके आप लिखकर आओगे, नंबर आपको पूरे मिल जाएंगे, टेंशन वाली कोई बात नहीं होगी। चले यहां तक। और हालांकि अगर लगा कि इसका आंसर कैसे लिखना चाहिए तो जाओ ऐप डाउनलोड करो, फ्री स्टडी मटेरियल सेक्शन में मैंने बताया हुआ है इसका आंसर कैसे लिखेंगे। चले ना, क्या दिक्कत है, बढ़े आगे, अगले टॉपिक पर आ जाएं। चलो भैया अगले टॉपिक पर आते हैं और अगला टॉपिक सबसे कमाल का टॉपिक है, हम बोलते हैं इसको consumers equilibrium. Consumers equilibrium, consumers equilibrium. अब कंज्यूमर्स इक्विलिब्रियम के तीन केसेस हैं। आज वाली केस, आज वाली क्लास में हम कितने केस पढ़ेंगे? एक केस पढ़ने जा रहे हैं वन कमोडिटी केस का। कंज्यूमर्स इक्विलिब्रियम हम कौन सा पढ़ने जा रहे हैं boss? One commodity case, one commodity case. और वन कमोडिटी केस इसको हम लोग बोलते क्या है? Cardinal utility approach. हाँ भाई, कार्डिनल यूटिलिटी अप्रोच। कभी कभी क्वेश्चन में आ सकता है आपसे कि बॉस आप वन कमोडिटी केस एक्सप्लेन कर दो या कार्डिनल यूटिलिटी अप्रोच एक्सप्लेन कर दो, एक ही बात की बात हो रही है। यहां पे कार्डिनल का मतलब क्या होता है? Something which can be measured in terms of money is known as cardinal. Something which cannot be measured in terms of money उसको हम बोलते हैं ऑर्डिनल। आगे आएगा ठीक, कार्डिनल मतलब क्या, क्या हो गया यार, यार मेजर कर सकते हैं उसको मनी, you know, numbers के टर्म में, उसको कार्डिनल बोलते हैं। तो चलो, जब भी कभी कंज्यूमर्स इक्विलिब्रियम आपसे पूछा जाए, इसका आंसर कैसे लिखेंगे, एक्सप्लेनेशन कैसे लिखेंगे, सब स्टेप बाय स्टेप बताने जा रहा हूं, समझ में आ जाएगा बॉस। जब भी, जब भी, जब भी आपसे पूछा जाए कि कंज्यूमर्स इक्विलिब्रियम क्या होता है, तो सबसे पहले तो आप इसकी लिखोगे मीनिंग, ठीक है ना। शुरू करें, एक सेकंड रुक जाओ बस। ओ यस, चलो सबसे पहले लिखते हैं, सबसे पहली हेडिंग होती है मीनिंग, ये कंज्यूमर्स इक्विलिब्रियम का मीनिंग। तो चलो पहले मैं समझाऊँगा फिर लिखवाता हूँ। तो जनरली होता क्या है, consumer is said to be in equilibrium when he attains equal satisfaction out of his spending. मतलब जितना पैसा खर्च करें उतना ही सेटिस्फैक्शन मिल जाएगा, तो उसे बोलते हैं कंज्यूमर्स इक्विलिब्रियम वन कमोडिटी केस में। कोई दिक्कत वाली बात तो नहीं, पैसा वसूल सिचुएशन होती है। यार या, याद करो जब तुम लोग थ्री इडियट्स पिक्चर देखने गए थे, सौ रुपए की टिकट ली और सौ रुपए का मजा आ गया, उसे बोलते हैं पैसा वसूल। पैसा वसूल की जो सिचुएशन होती है उसे कहा जाता है कंज्यूमर्स इक्विलिब्रियम। लेकिन पैसा वसूल तो एग्जाम में लिख नहीं सकते, क्या लिखेंगे जो मैम को खुश कर दे? लिखो भैया, A consumer will be in equilibrium, consumer will be in equilibrium, a consumer will be in equilibrium when he spends, when he spends, when he spends his given income, his given income, his given income on purchase, on purchase of goods, on purchase of goods, so as to maximize, so as to maximize his total utility. A consumer will be in equilibrium when he spends his given income on various commodities, goods and services, जहाँ पर उसकी टीयू मैक्सिमम हो जाए। जैसे ही मीनिंग लिखा, सेकंड स्टेप आता है कंडीशन लिखने का। कंडीशन यहाँ पर क्या होती है? MUX is equals to PX। Condition क्या होती है? MUX is equals to PX। अगर कंडीशन नहीं लिखी तो कंज्यूमर्स इक्विलिब्रियम का पूरा आंसर काट के जीरो मिल जाएगा। तो ध्यान रखना, ये कंडीशन लिखना बहुत ज्यादा जरूरी है। यहां पर MUX क्या होता है? ये होता है marginal utility derived by good X। और PX क्या होता है मेरी जान? PX होता है प्राइस ऑफ गुड एक्स, ठीक है ना। MUX क्या होता है? Marginal utility derived by good X, और PX क्या होता है? प्राइस ऑफ गुड एक्स, ठीक है। तो पहली हेडिंग क्या हो गई? मीनिंग कैसे होती है। दूसरी हेडिंग लिखी आप लोगों ने कि कंडीशन क्या है। आगे बढ़ते हैं, third heading schedule and diagram. Third heading schedule. चलो मेरे साथ शेड्यूल लिखते हैं। यहां लिखेंगे यूनिट्स और यहां लिखेंगे MUX।
यूनिट्स और MUX। Units लिखेंगे सभी लोग 1 2 3 4 5, 1 2 3 4 5। और let's say ये यूनिट्स किसकी हैं? शर्ट्स की। एक कंज्यूमर है जो शर्ट्स खरीदने गया है, ठीक है ना, शर्ट जैसे मैंने पहनी है ना वैसे शर्ट खरीदने गया। फिर MUX है, पहले में लिखिए 700, 650, 600, फिर लिखिए आगे 500, 350। और यहां पर लिख लेते हैं let PX is equals to rupees 600, ये अज्यूम किया है, मतलब प्राइस कितना है 600 रुपए। अब हमको यह पता लगाना है कि कंज्यूमर ना किस पॉइंट पर इक्विलिब्रियम पे होगा, और मैंने आपको यह बताया है जब PX और MUX बराबर हो जाएं वहां पर इक्विलिब्रियम में होगा। तो चलो भाई देखते हैं। भाई पहली यूनिट पर MUX 700 है और PX 600 है, क्या बराबर है? नहीं। सेकेंड यूनिट पे 650, 600 नहीं। थर्ड यूनिट पर कंज्यूमर इक्विलिब्रियम में होगा because यहां पर MUX और PX बराबर है। समझ में आया? ये ऐसे शेड्यूल में लिख देना, मैम खुश हो जाएंगी, नंबर मिल जाएंगे भाई आपको। चलो भाई अब जरा डायग्राम भी बना के दिखा देते हैं। डायग्राम बनाते हैं भैया, डायग्राम। ये है एक्स एक्सिस, जीरो वाई एक्सिस। यहां लिखते हैं अपन लोग यूनिट्स ऑफ शर्ट, यहां लिख रहे हैं MUX और साथ में PX। Price भी ड्रॉ करेंगे और MU भी ड्रॉ करेंगे। प्राइस तो है हमारा 600 पर, तो ये हो गया PX। और हमारा MU कहां पर टच कर रहा है, MUX कहां पर टच कर रहा है? थर्ड यूनिट पर। तो इसका मतलब इस पॉइंट पर इक्विलिब्रियम होगा, ठीक है ना। इस पॉइंट पर इक्विलिब्रियम क्यों हो रहा है, समझ में आ रही है कि नहीं आ रही बात? Because यहां पर MUX और PX बराबर बराबर है, इसलिए यहां पर इक्विलिब्रियम हो रहा है। क्लियर, सॉर्टेड। तो पहली हेडिंग लिखी मीनिंग, दूसरी हेडिंग लिखी कंडीशन, तीसरी हेडिंग लिखी आपने शेड्यूल, और चौथी हेडिंग हो जाएगी डायग्राम। और जितना भी आपने लिखा है ये सब आप पांचवी हेडिंग के अंदर एक्सप्लेन करके आएंगे, एक्सप्लेनेशन के अंदर। तो एक्सप्लेनेशन में क्या लिखोगे साहब? एक्सप्लेनेशन में लिखेंगे let the let the price of shirt be 600 and units लिख दिया आपने 1 2 3 4 5 6। What if a consumer consumes first unit? At this point he is attaining MUX of 700, whereas PX is 600 only. Hence at this point consumer will not be in equilibrium. Likewise step by step आपको explanation करके आना पड़ेगा, और कैसे explain करते हैं फ्री स्टडी मटेरियल में देख लो जाकर, ठीक है। बस आगे बढ़ते हैं। इस डायग्राम में दो चीज और बता सकते हो, हालांकि स्कूल लेवल पर नहीं बताई गई है। ये वाला सिचुएशन किस चीज का है? यहां पर देखो MUX ज्यादा है, PX कम है, इसको बोलते हैं सरप्लस।
ठीक है ना, इसको क्या बोला जाता है? सरप्लस। और नीचे जब MUX कम हो जाता है PX से तो उसको बोलते हैं डेफिसिट। तो आज की क्लास के लिए मैंने इतना ही पढ़ाया है। नेक्स्ट क्लास के अंदर हम लोग two commodity case, indifference curve analysis दोनों कंप्लीट कर रहे हैं। याद रहे रोज पांच बजे आपको ECONOMICS का वीडियो मिल रहा है ऑन यूट्यूब, जिसमें हम पूरा सिलेबस कंप्लीट कराने वाले हैं। एक बात और याद कर लो, थोड़े ही दिन में आपको अकाउंटेंसी ई, ई को तो आ ही रहा है और कॉमर्स के भी वीडियोस ऑल्टरनेट डेज पे मिलना शुरू हो जाएंगे। Till then keep smiling and keep learning. तुम्हारा बस इतना सा काम है अपने जूनियर्स तक, अगर आप सीनियर हो तो वीडियो भेजो, और अगर आप वीडियो देख रहे हो क्लास ट्वेल्थ में हो तो अपने टीचर्स को जरूर भेजो, साथ में क्लासमेट्स को भी। Till then bye bye.